27 जुलाई को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में निती आयोग के गौर्णिंग काउंसिल की बैठक दिल्ली में अउजित की गई और अब ये बैठक जो है चर्चा के किंद्र में होने के पीछे का दो कारण है पहला तो ये कि बीच बैठक में से पश्चिम को ले करके अब निताओं के बयान आने लगे हैं और सबकी सफाई आने लगी है इन सब चीजों के बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे और बताएंगे कि आखिर क्या माजरा रहा कि ममता बनर जी को बाहर निकल जाना पर आधे बैठक से और दूसरी तरफ नितीश पीछे इंडिये के निताओं का क्या कारण है इन सब चीजों पर विस्तार से बात करेंगे लेकिन उससे पहले नमस्कार में नाम वेद प्रकास है आप जंता जंशन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं पपू सिंग 27 जुलाई को प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी की अध्यक्षता में निती आयोग के गवर्निंग काउंसल की बैठक दिल्ली मैयवजित की गई थी जिसमें अलग-अलग राज्यों के मुख्य मंत्री और अलग-अलग किंद्र सासित परदेशों के उप राज्य पालों को सा सामिल होना था लेकिन कमाल की बात ये रही कि कई राज जैसे हैं जहांपर विपक्ष की सरकार है और वहां के मुख्य मंत्रियों ने इस बैठक का वहिसकार कर दिया वो बैठक में सामिल नहीं हुए लेकिन कमाल की बात इसमें ये रही कि ममतावनर जी विपक्ष में होते एक मात्र ऐसी CM थी जो पहुची थी वहाँ पर और निती आयोग की गौर्णिंग काउंसिल की बैठक में उन्होंने हिस्सा लिया था और उसके बाद ममतावनर जी उस समय लाइम लाइट में आ गई और चर्चा के किंद्र में आ गई जब बीच मीटिंग को छोर करके ममतावन इस पर बयाना चुका है कई लोग ये कह रहे हैं चिराअग पास्वान तक का बयाना चुका है वो कह रहे हैं कि सभी लोगों के लिए 5 मिनट बोलने का ही समय दिया गया था और ऐसे में जब ममतावनर जी का 5 मिनट का समय पूरा हो गया तो राजनात सिंग के द्वारा उनको रोकने का प्रयास किया गया या फिर उनको बताने का प्रयास किया गया और इस पर ममतावनर जी रुष्ट हो गई और वो बाहर निकल गई हलाकि नितियायोग के अधिकाडियों के हवाले से भी ये खबर आ रही है कि माइक बंद करने का जो दावा ममतावनर जी ने किया है वो 20 मिनट तक मौका दिया गया 10 से 12 मिनट तक बोलने का उसा दिया गया लेकिन जब विपक्ष की तरफ से मैं इकलौती सीम थी उसके बावजूद मेरे पास सिर्फ 5 मिनट का समय था और इसको ले करके उन्होंने अपना विरोध दर्ज कराया और बाहर निकल गई उसके बाद इस चीज की चर्चा तेज हुई कि आखिर इस बैठक में नितीश कुमार क्यों नहीं पहुँचे और उसके बाद तरह तरह के कयास लगने लगे और इस बात का प्रशन चिन्न खरा होने लगा कि क्या इंडिये में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है इसके पीछे का कारण दो तीन है जिसके कारण लोग कयास लगा रहे है पहला ये कि बिहार को विशेश राज्य का दरजा ना देने की बात किंद्र सरकार के द्वारा कहना और दूसरा ये कि कई मौकों पर हम यही देख चुके हैं कि भारतिय जनता पार्टी के कई नेताओं का ऐसा बयाना है जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि नितीश कुमार साइद इस से रुष्ट होंगे और कई ही मौकों पर हम ये देख चुके हैं कि भारतिय जनता पार्टी खुद को मजबूत कर रही है और नितीश कुमार बिहार में अपने आपको मजबूत करने से चूक जा रहे हैं और इन सब चीजों को ले करके कयास लगने लगा कि क्या इंडिये में सब कुछ ठीक नहीं ह याद कर लीजे कुछ समय पहले जब नितीश कुमार इंडिये के साथ थे और वो पल्टी मारने वाले थे उस समय भी निती आयोग के अहम बैठक में नहीं गय थे और इस कारण से इन सब चीजों को ले करके कयास शुरू हो गया कि क्या नितीश कुमार फिर से पल्टी मारने नहीं है बलकि भाजपा आयोग की बैठक है और इस कारण से उनके साथ सो तेला वेवार किया जाता और इस कारण से नितीश कुमार वहाँ पे नहीं गया है अब इसको ले करके सत्ता पक्ष के कईनेताओ का बयान सामने आया है चिराग पास्वान का बयान सामने आया है और ने कॉंग्रेस और राज़त को उल्टा लपेट दिया है और दूसरी तरफ जितनरा माजी नहीं भी इस पर स्कुष्टी करन दिया है और कहा है कि सीम नितीश कुमार को कोई सारीरिक तकलीफ होगी जिस कारण से वो वहाँ तक नहीं गये है और इस कारण से अब बिहार में अलग लग दावा कर रहे है अब सचाई क्या है ये तो वक्त आने पर पता चलेगा लेकिन फिलाल निती आयोक को बैठक को ले करके जो खबड़े चर्चा में चल रही है जिन चीजों को ले करके लगातार विवाद हो रहा है उन सब चीजों के बारे में हमने आपको बताया बाकी इस खबर को ले करके आप क्या सुचते हैं निती इस कुमार क्या निती आयोक की बैठक में नजाना क्या संकेत देता है अपनी राय कमेंट के माद दमसम तक जनुर भेजिए और देखते रहिएगा जनता जंक्चन